हेलो प्रेंट्स वेल्कम टू रीता सैनी ग्रीन गैलरी यह मेरा चोटा सा गार्डन है और यह हमारी तुलसी माता आज जानेंगे तुलसी के पोदे की देखवाल कैसे करें सबसे पहले तुलसी में पानी बहुत कम डालना चाहिए थोड़ा थोड़ा डालना चाहिए ज्यादा पानी कभी न डालें ज्यादा पानी डालने से पोदे की जड़ें करने लग जाती है और वह सूप जाता है हमेशा थोड़ा थोड़ा पानी डालें तुलसी का पोदा इंद लोटे से ही जल दे ज्यादा जल देंगे तो जड़े गल जाएंगी नेक्स टेप में तुलसी के पोदे पर जो ये मंजरी आ रही है समय समय पर इनको खटाते रहना चाहिए बिल्कुल आराम से निकल जाती है इनको थोड़ा सा प्रैस करेंगे और ये निकल जाएगी इनको समय समय पर हटाते रहना चाहिए इससे पोदे की लाइफ बढ़ती है और पोदा हरा बरा रहता है तुलसी में हमेशा खाद डालनी जरूरी होती है और इसमें गोबर की घाद अच्छी होती है पर गीला गोबर कभी न डालें गोबर को सुखा कर उसका पाउडर बना कर तब ही डालें क्वीध समय पर पोदे की पिंचिंगं करते रहें दीजिमल खईआ हम इनकी पिंचिंग करते रहेंगे ताइम पर तो नहीं पत्तिय आएंगी और पोदा अच्छा ग्रौध करेगा इस तरह से पोदे की समय समय पर पोदे की पिंचिंग करते हैं तुलसी का पोदा उस्दियों से भरपूर होता है इसका यूज हम चाय में करते हैं, काड़े में करते हैं कई बिमारियों में ये काम में आता है तो हमें पोदे के अच्छे से लेगवाल करें और इसको खराबरा बनाए रखें तो मिलेंगे नेक्स वीडियो में नाश्कार